बनावटी रिश्तों से कई गुना बेहतर है कि आप अकेले ही रहना सीख लो। मोहब्बत और नफ़रत कहने को तो दो शब्द हैं, लेकिन यही दो शब्द इंसान को भगवान भी बना सकते हैं और शैतान भी बना सकते हैं। जब आप बोलते कम और सुनते ज़्यादा हो तो आप लोगों को ज़्यादा पसंद आने लगते हो। समय और शब्द दोनों का उपयोग लापरवाही से मत करना, ये दोनों ना तो दोबारा आते हैं और ना दोबारा मौका देते हैं। वास्तविक विकास तब होता है जब आप दूसरों को दोष देने के बजाय स्वयं को जांचना और सुधारना शुरू करते हो। आप एक जिम्मेदार व्यक्ति बन जाते हो। ज़िंदगी में पछताना छोड़ो, बल्कि ऐसा करो कि आपको छोड़ने वाला पछताए। मैं वो खेल नहीं खेलता जिसमें जीतना फिक्स हो, क्योंकि जीतने का मज़ा तब है जब हारने का रिस्क हो। ज़िंदगी में आप कितनी बार हारे ये कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि आप जीतने के लिए पैदा हुए हैं। जीत और हार आपकी सोच पर निर्भर करती है। मान लो तो हार होगी और ठान लो तो जीत होगी। अपनी पीठ हमेशा मजबूत रखनी चाहिए, क्योंकि शाबाशी और धोखा दोनों पीछे से ही मिलते हैं। किसी के साथ ज़्यादा समय बिताने से आप उसकी आदतें अपनाने लगते हैं, इसलिए सोच समझकर लोगों के साथ समय बिताया करें। खुद को इतना ज़िद्दी बना लो कि मुश्किलें खुद शर्मिंदा हो जाएं। हमें कभी हार न मानने की आदत ही एक दिन बड़ी जीत दिलाएगी। लाखों ठोकरों के बाद भी संभलता रहूँगा, गिरकर फिर से उठूँगा और चलता रहूँगा।